बॉलीवुड में एक मूवी आई थी जिसके अंदर मेन किरदार में आपको नजर आए थे सलमान खान और अमिताभ बच्चन, और जिस मूवी की ये कॉपी थी, सच कहूं यार ये जो कॉपी इन्होंने की है बॉलीवुड के अंदर वो एकदम डिजास्टर मूवी थी, इतनी बेकार कॉपी की गई थी। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा Bruce Almighty movie के बारे में जो दो हज़ार तीन के अंदर आई थी, और इस मूवी के अंदर आपको मेन किरदार में नजर आएंगे Jim Carrey सर, जो एक ब्रूस नाम के एक व्यक्ति का किरदार प्ले कर रहे हैं, जो एक रिपोर्टर होता है, अपनी लाइफ से काफी ज्यादा परेशान होता है, मतलब कि ये ट्रैफिक में फंस जाए तो भगवान को कोसने लग जाता है, और हर चीज के लिए छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज के लिए सिर्फ और सिर्फ अब भगवान को ही इसका जिम्मेदार मानता है। और एक वक्त आता है कि इतना ज्यादा ये परेशान हो जाता है कि बस गालियां ही देनी शुरू कर देता है। और ट्विस्ट इस मूवी में तब आता है जब भगवान इसके सामने आते हैं और ब्रूस को कहते हैं भाई साहब मुझे इतनी ही दिक्कत है तो ले पावर ले ले मेरी, तू बन जा भगवान, अब तू संभाल ले इस पूरी सृष्टि को। और जब ब्रूस के पास पावर आती है तो इस इंसान को खुद नहीं पता होता कि कैसे इस सृष्टि को चलाना है और पूरी तरीके से तबाही कर देता है। मतलब इसके जब पास पावर आती है तो शुरुआत में तो सभी को बहुत अच्छा लगता है कि हाँ हर चीज इसके लिए आसान हो गई है, अपने आप को फेमस करने के लिए वो हर चीज करेगा चाहे उससे दूसरे को तकलीफ हो रही हो। और एक नॉर्मल इंसान जब भगवान बनता है उसके पास इतनी सारी पावर आती है तो वो कैसे सेल्फिश हो जाते हैं, तो ये सब चीजें आप लोगों को इस मूवी में देखने को मिलेगी। ओवरऑल इस मूवी के अंदर देखा जाए तो एक नॉर्मल इंसान का भगवान बनना और अपनी लाइफ को सही करने के बजाय पूरी की पूरी लाइफ बर्बाद कर देना, तो ये सब चीजें इसमें फनी वे से दिखाई गई हैं। बहुत बढ़िया कॉमेडी फनी आप लोगों को इस मूवी में देखने को मिलेगी। सबसे बढ़िया बात मुझे इस मूवी की ये लगी कि जो भी इसके अंदर लास्ट में होता है, ऐसा नहीं है कि उसको एकदम चुटकी बजाया और खत्म कर दिया, नहीं भाई साहब, वो सब चीजें हुई हैं तो उसका रिजल्ट आपको झेलना पड़ेगा। लेकिन हमारे यहां पर जो बनी हिंदी मूवी, इसकी जो कॉपी की गई थी गॉड तुसी ग्रेट हो, उसके अंदर तो बस ऐसे चुटकी बजाए और सब चीजें सही हो जाती हैं। लेकिन बॉलीवुड तो अपनी अलग ही धुन में चलता है, बस ये चीजों को बर्बाद करना ही जानता है। इसको ये नहीं पता कि भैया नकल मारने के लिए भी अक्ल की जरूरत होती है जो इनके पास है नहीं, और हमारे सामने एक ऐसी घटिया मूवी रिप्रेजेंट कर देते हैं गॉड तुसी ग्रेट हो इस नाम से। और इसके अंदर आप लोग अगर सलमान खान को देखें जो रोल प्ले कर रहे हैं Jim Carrey सर का, जिन्होंने ब्रूस नाम के कैरेक्टर का किरदार निभाया था Bruce Almighty के अंदर, अगर आप एक्सप्रेशन की तुलना करो, उनका कंपैरिजन करके देखो, एक तरफ Jim Carrey सर और यहां पर एक तरफ सलमान खान, तो इनके बीच में अगर आप कंपैरिजन करके देखो एक्सप्रेशन का, तो आपको जमीन आसमान का, इसको एग्जांपल के थ्रू समझाऊं तो एक तरीके से Jim Carrey सर एक बार फोर के हैं और यहां पर आप सलमान खान के एक्सप्रेशन को देख रहे हो तो वन फोर्टी फोर पी में देख रहे हो। और जिस मूवी के अंदर Jim Carrey सर है वहां पर आप परफॉर्मेंस की चिंता छोड़ दो, वहां पर आप कॉमेडी टाइमिंग की चिंता छोड़ दो, क्योंकि वो बहुत अच्छे से उन चीजों को प्ले करते हैं और ये सब चीजें हम लोगों को इस मूवी में देखने को मिलती हैं और बहुत फनी होता है। स्टार्टिंग में आप जैसे देखेंगे वो ट्रैफिक में फंसना, इरिटेट होना, सारी चीजें अपने आप में मतलब इनके ऊपर बीतती हैं, कैसे इनका गुस्सा सामने आता है, वो आप सब चीजें इस मूवी के अंदर एंजॉय करने वाले हो। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा eight out of ten star. अगर आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी, और जिन्होंने नहीं देखी तो एक बार जाकर चेक जरूर करना, काफी ज्यादा आप लोगों को पसंद आने वाली है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।